कि झेहिंद आज हम बात करेंगे फर्मासिट का इनलेशिस का पार्ट डू लेकर आएं कि अनलेशिस में टाइटरेष Eles क्या होते हैं एंडवाथ करेंगे स्टैंडराइजेशन क्या होता है क्या होता है एंड प्ट्थ ہیں है and step step of go to a whole detail से बात करेंगे उससे पहले हम बात करेंगे कि आप उसमें क्या यूज होते हैं टाइटरेशन उसके आप introduction जाने लिए तो आपको समझने में आसान होगा तो देखें दोस्तों जो हमारे Tutrition में यूज होता है एक आपको Bureate होता एज जो आपको दिखाए दे रहा इसे Bureate कहते हैं आपको दिखाए दे रहा लिखा है Bureate and नीचे होता है simply Meghan Monte from limb faster Than from कुछ शूछान ओसमें हम क्या करते है जिसके बारे में हमको Concentration ना होता है उसको टेस्ट को हमें से zac knappल futureas एक पर इसे कहते हैं इसके अहीं जो यह इसें ट्रेंड कहते हैं और शुक्यां फ्लश्ट के आप समयं लिजिए टॉप तॉप मौने टॉप जो आख तॉप यह जो आधर सिर्द। कि आए और रीचे कोनिकल फासन भारा होता है उसको याद करने के लिए आप असान तरीका समझ सकते हैं ठीक दोस्तों एक टाइट्रेशन प्रोसेस होता है इनमें आप कुछ इंडिगेटर यूज करते हैं ताकि जब हम रियक्षन स्टार्ट कराएं तो इंडिगेटर जब इस इस सलूशन का एस सलूशन एस सलूशन दोरों आपस में मिलें तो जब मिलें तो कब एक दोरों आपस में मिलकर रियक्षन को इंडि करते हैं उस इंडिपॉइंट को डिटरमाइन करने के लिए सो करने के लिए इसमें हम क्या कहते हैं इंडिगेटर यूज करते हैं कि जैसे माली जी इस गेंपल के थोरो माली जी हमारा क्या कहते हैं यह हमारा solution जो होता है acid है जब acid solution है तो हमालेजी हमारा base हम इसमें डार रहे हैं इसको हम acid को neutralize करने के लिए basic में तो अगर जैसे हम क्या कहते हैं इसको मिलाएंगे तो indicators में यूज हुआ है मालेजी indicator फिनॉप्थलीन यूज किये हैं जो की आइड होगा जैसे acid कमाता इंड नूट्राइज होगा basic से तो हमारा solution रोता पिंक में change हो जाएगा जैसे color change हो जाएगा तुरंद क्या करते हैं titration process को इंड कर देंगे हमको पता चल जाएगा कि या reaction होती हैं दोनों नूट्राइज हो चुकी है इंड टाइटरेशन खतम हो चुका है इस इस सलूशन का इंड हो चुका है अब यह जो सलूशन है क्या कहते हैं हमारा बचा है basic नेचर हो चुका है मतलब इसी तरह हम किसी सलूशन को किसी भी reaction को in डिटर्माइंड करते हो इसके अलग अलग इंडिकेटर को यूज़ करकी ठीक दोस्तों तो एक जर्नल परोसेस होता जैसके दोर करते हैं इसके बारें डिटेल से बात करेंगे हम अब एक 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 इस्टेक बारें पढ़ लेते हैं तो पहले जो इसमें टर्म सब होते हैं पता हो गहां दोस्तों टाइटरेशन सब आपको इनालीस से यही री प्रॉइंड करते हैं मालीजी दो र्यक्शन हो रहे हैं जैनेंगैं कि दोनुन र्यक्शन हो चुके हैं मालेजी आप क्या करेते दो फाटर को अम मिला एक इंड़ उसके साथ किसी बी solution की कंसंट्रेशन को and उस किसी बी solution के particular solution को उसके nature को we determine कर सकते है कि हुआ कौन सो is the nature is basic nature उसके nature के बारे में titration process को किसी बी solution को determine कर सकते हैं ठीक दोस्तों तो हम देखते हैं titration क्या होता उसका definition इस देफिनीशन इक it is the process यह process होता है और the indication का एक यह मतलब संकीत संकेत देता है टाइटिजन इंट। किसी भी रreaction के मिलटulator सब्सक्राइब अपेरेंट और किसी रियक्षन सब्सक्राइब टो क्या है उसमें appearance जैसे हमारा अगर acid में है तो color अगर फिनॉप्थिल अगर मालेजी होगा colorless होगा जैसे बेसिक नेचर में अगर हम फिनॉप्थिल इंडिकेटर की यूज करेंगे तो आप इंडिकेटर के बारे में हम डिटेल से नेस्ट वीडियो में आपको बताएंगे काउन से इंडिकेटर काउन से color प्रोड्यूश करता है किसी मेडिया में ठीक है तो इस अपेरेंस इस अथ्वा इस अपेरेंस आप color अथ्वा फार्मेशन प्रेसिपिटेंश यादि color change होगा अथ्वा कोई प्रेसिपीटेशन बना आप आप फार्मेशन अ कए प्रेसिपिटेशन वायट सब्स्टेंस मतलब उइवाइट्स की रियक्षिन के द्वारा प्राप्त होता है ग्रेनूल्स फमें वह भी एप ग्रेनूल्स छोटे छोटे ग्रेनूल्स से आपके कॉनिकल फ्लाक्स में जम जाएंगे आपके स्क्रीन में आपको दिखाए देरेंगे कैसे की प्रेशिपिटेशन बनता है उसके दौर आप डिटर्मान कर सकते हैं ठीक दोस्तों तो अब हम देख लेते हैं क्या कहते हैं कि इसमें जो टाइट्रेशन है टाइट्रेशन में दो वर्ड यूज होते हैं टाइट्रेंट एक टाइट्रेंड जैसा कि आपको बहुत सुरुवात में आपको दिखाए थे कॉनिकल फ्लाक्स में जो भरा होता है उसे हम टाइट्रेंट नीचे कहते हैं जो हमारा व्यूर्ट भरा होता उसे टाइट्रेंट कहते हैं टाइट्रें में आपको पूरा व्यूरेट एंड कोनके फ्लक्स एंड क्या कहते हैं कि ग्लास ट्यू और तीन-चार एक्क्यूमेंट के साथ ही फर्स्ट यह आपको भी देगा ठीक दोस्तों तो टाइट्रेंट जो होता है इस सलूशन आपको नो कंसंट्रेशन जिसकी कंसंट्रेशन आपक कंसंट्रेशन पता होता है दूसरे की सलूशन का कंसंट्रेशन आप्टेरमांइन करते हैं उसके सहयता से ठीक दोस्तों तो माल लेची आपको पता किया स्टुशन मार कि इसी 17 neighbours पेस नहीं है तो है करेंगे आपका आप बेसिक बेस आप बेस ऊपर आपको कर फ्लक्स में बेस लिए इसको आप जान रहें लेकिन नीचे वाले सुलूशन को पता नहीं क्या लिए तो उसमें क्या होगा से उसमें आपको जब इंडिकेटर हम फिनॉप्थलीन डाल देगा हम जानेंगे कि अगर हैंनने आपके लिएचेंट आया से सक्याइट हूं जैसे क्रेंगे तो हम भी करने करेंगे तो फिर आपको कहां लगाना फटाएगे इसको आपको वियूर्ट में फिल करना है तीज वाला आपको फिल करना हों तो इसी तरह दोस्त अब हम कि हैं आप इसको छोड़ती है दिस सलूशन आफ अनोन कंसेंटेसा इस सलूशन के बारे में कुछ भी नहीं पता होता नोन होता है इसे हम क्यों कह̃ति है अगर बात करें इंड़ो पाइंड क्या होता है इंड़ो डोस्तो किया होता है जब रियक्शन बारे मारा इंडिकेटर संस teknा और कल्ट गरे शेंज गता है हमार को पता चलता है कि हमारी इंड़ पाइंघ्ट होता है कि Assistant के के underwater Sebastian के दोर हमें पता चलता है कि महीं है इंड़ पाइंट हुआ हैा यह नेass young इंड़ पाइंड क्या होता है दोस्तो इस a point in a taxation पइंड होDılmış Reaction reaction between two solution at which जिसमें reaction होता दो solution बीच में जस्ट कम्प्लीट दो solution बीच में reaction होता जस्ट कम्प्लीट हुआ होता एड विस इंडिकेटर कैन सो सौर्प कलर चैंज इंड काल इंड पॉइंड जो की दो सलूशन के बीच में रियक्षन इंड कम्प्लीट होता है तो हमारा इंडिकेटर जो होता है कलर चैंज करके हमें इंडिकेट करता है ठीक हमारा इंड पॉइंड होता है तो एक्वेलेंट पॉइंड के बारे हम क्या कहते हैं हुआ होगे आप इसमें बहुत डिफेरुट एंडू पाइंट यह होता दोस्तों बस माइझनोट इसमें अ इस मेरेंस इतरण डिफ्रेंस है कि एक्विएलेट पॉएंट होता है जब जो होता है हमारे बियुरेट के solution की बियुरेट एंड कानिकल फलाज दोनों की कि मात्रा जो होती है दोनों एं माल लीजे सिट एंड बेस दोनों जो होता है नूटलाइज हो गये है माल एकद्म जीरो कर चुका है तो वह वह उवा पॉंड वह जहां पर इसीट के मात्रा बेस्क मात्रा दोनों आपस में बराबर हो जाए अभी तो इसका ज्यादा है कोन के फ्लास वाले के यहां पर लेकिन वह पॉइंट आ जाए जैसे जैसे बेस्क मात्रा यहां गिरे गई इस कोन के फ्लास में तो दीरे दीरे बेस्क मात्रा बढ़ेगा लेकि ए उसे हम equivalent point कहते हैं ठीक दोस्तों तो तो एक्विवेलेंट पॉइंट आपको समझ में आओगा आई आई ओप सब्सक्राइब करेंगे था हमारे कुनकर फ्लास में तो पांच एमल सल्यूशन जो हमारा जब आएगा ब्यूरेट का दोनों आपस में अगर मिलाएंगे तो पांच दोनों हो जाएं तो हमारा में वेलेंट होते हैं ठेक दोस्तों हो मारो का उत्तों को उस्समें मातर बढ जाएक जैसे में हमारे नेचर में बढा लेगा एंभ महारा पिंक कलर ओकरते ता है और जैसे फिर को कर का तरह स्पाइब पटास और फिने को फिरuç सब्कोरत कीमारा स्थ tournaments खेएक ठला है और फ locked प्रफ्लेंट भ रहुँ है यह को फ्लाक्स सोम्टतर भूदन माथ्रा चो की बराबर हो जाए जैसे में इस्ट्रा बढ़ाएंगे किसी कम आता है तो हमारा एक एक इंडिगेटर जो होता है वह पुछो करेगा अपना कलर चेंज करेगा हमारा इंड़ पॉइंट होगा ठीक है अब हम बात कर लेते हैं इस्टेंडर डाइजेशन की स्टेंडर डाइजेशन क्या होता है तो इस्टेंडर डाइजेशन दोस्तों यह एक प्रोसेस होता है जैसा कि अनलिसिस के अंदर इनलिसिस को जो हमारा टाइटरेशन प्रोसेस होता है उसी के अंदर प्रोसेस है इस्टेंडर डाइजेशन दोस् तो एक स्टेंड़ सलूश्न होता है इस्टेंडर सफुल उसके तक हम को पता होता तो उसके जरी हम 8 कल सक्नान rabbits का सिरेन और सह अन्ट की सोलूशन के OWM करें अमांट को क्रते हैं का क्या करते हैं स्टेंड्र को मैं करते हैं हमारा स्टेंड Ah ही शर्क्रमALL आता है तो हम देख लेते हैं टेफिसन क्या होता है इत-ग ल्हाइब कि Are upो just let me underston later Fantastic Sam Live a process होता स्टेंड़ा बोचसह होता जिसके द्वारा हम क्रते हैं जैट एकविस अभी सोलूशन कि स्टेक्ट को सांव bardzo करते हैं ठीक यह पर यह बोए इस होता है जैसा टाइट्रेशन जो तो तो इस टेंट이다 ही वह दोस्तों स्टेंड़ाइजेशन में दोनों को नहीं थिए बट तो मचाहिं कि हीडिंस तर अंधर है ठेक दोस्तों तो अब हम देख लेते हैं स्टेंडाइजेशन दोस्तों कैसे होता है तो वेर दी Concertation of one solution is determined by the no concentration of other solutions आपको बज़े से हमने बताया कि concentration of one solution आपको पता होता है उसके जरिये से हम किसी कि आधा स्रुजुशन के कंसेंट करते हैं है अब हम कि ढिख हुए कि सक् nic करने में तो हम कहते हैं अगर आपको पदाफ लिखायों किसी भी नाम से आप उसको जान सकते हैं अगर आपको पता अगर लिखे है योह कि श случай कहना है यंद rozum एक क्या कहते हैं इस टैंडार्फ आजेशन तब भी आपन सकरशब्स लिखना अच को ना थे खाता नो इस तो एक लिखना काल में दिहंडी काल उसका मिमा लाफ करना है कि यह गांड़ उसका अचानुट- Inn le cum को डिटर्माइन लौल करना हैो खेंक़ आधा बाल डिनियमकार्ट नातिकर उसको में तो पर करें को आंब सेने कि हमारा राया स्टैंडर स्लीशन उसीора आपक्ते सलूसेन होता भरत तैस्ट सेम्पल होता लुकिट वर्म 스타 ञाओं फार में तो स्कूलीट फार मैं तो यहां पहले उसको क्या कहते हैं स्टैंडेशन बनाएंगा उसके भाद उसके करेंगे तो वही कह रहा है फ़हले मंग्छ स्टेंच को डिजॉल करना है जहा है हमारे स्टेंडर्स सुलूशन हम बनाएं एक स्टेंडर्स सलूशन बनाएं गए और कम बनेगा सैंपल सेंपस्ति कि पहले कुए दुनों को फ्रिकेर करेंगे ठीके कि wallumet용 tracks होता है जो कि आपको थिए रहा है यह हमारा व्य-्मेट प्रेस्ट इसान ह्स podob दूसर हमारा सैम्पल सोलूँजन से इसे कि neste करने के बाद दूसरे में इसको इस्टेंडर सलूशन को हमने आपने कौनिकल फ्लाक्स में फिल लेगी उसके बाद तीसरे स्टेम में हम फ्यू ड्राफ आप इंडिगेटर यूज करेंगे ताकि हमारा जब दोनों का रियेक्शन टाइटरेशन करें तो दोनों जब इंड़ प क्लर चेंज करें जिससे कि हमको इंड़ पॉइंड़ प्रकार के इंड़ इसन करेंगे फोल डेटेल से मस्तिक ताप पूरा टाइटरेशन आपको इजी बेह में आपको समझा दिया जाए कि कोई दिखकर नहीं है ठीक दोस्तों तो ऑबजेक्ट उसके बाद देख लेते हैं स्ट्राइमरी प्रामरी इस्टेंडर SUR Living Home को अगर तो को लीटिक करने है इसके मंने किया किया इस्टेंडर से उसलूटर किया है एंड टेस्ट सेलुशन कोन कर Flux में को फ्यू ड्राफ इंडगेटर यूज करना है जा ना कि वूरेत मिटे के है एंड फelijk स्टेमे में दोस्तों को टाइट रेटीं सिट मना है टाइट necesario अगेंस इस साट करना है तब तक करना जब कि हमारा कलर जो होता है है ऊचैंज करना होगा दो स्वाल को इसका पानी इसमें इसका स्टेंडर सेलूइशन को वाटर सेलूइशन होता है इसमें आने लगाए धीरे-धीरे बहुत-बहुत इसको इसमें डाएंगे ताकि कलर चेंज हमको असपस्टोप से दिखाई दे ठीक है तो जैसे ही माली जी अकर पिंग कालर फुल होगा पर बता जाए कहुं से कौन से स्टैन्डाइशन में कौन से कलर होगा थी टायक साइस टार्ट करतेंगे जो फॉर्थ स्टेब में जो वाइगा हमारा उसके बाद रिकार्ट दी वैलूम जोमा जिस पॉंट हमारा टाय से इंड होगा हमको डीटरमाइन करना है यहां पर जो की 5 ml 10 ml 0 ml ml 50 ml तक लिखा रहा था जितने इमल वाटर यूज वह उसको रिकार्ट करना होता है मैं और रिकार्ट करना तो वह हमको रिकार्ड दी वैलू रीडिंग इसको लिखनी परती कितने हमारा या टाइटरेशन मतब कलर चेंज हुआ उसके लिखना परता है उसके बाद इ एक फिर अगर तीनों फिर आगर मालीजी यही रिकार्ड आया तो मालीजी आपका टाइट्रेशन जो होगा वह स्टेंड बढ़िया हुआ है ताकि उसमें कोई भीरन नहीं है ठीक है तो यह रिकार्ड दीडिंग तीनों फिर आमको रिकार्ड रीडिंग करना हूं उसके बार दन कैसे होगा यह नोन वजो होता है दोस्तों इस नोवाइन जो होता है हमारे इसकी नॉर्मल्phone होती है रूम होता है कितना वैलूम इसका खथ हुआ है हमारा खरेल से और वीटू मतलब इसके इसकी वैलूम है तो हमको हमको इसमें जो सब्स्टेंस बराओ तो उसके नॉर्मिल्टी नहीं पता होती है इसकी नॉर्मिल्टी पता करने के लिए हम टाइटरेशन ही करते हैं टेस्ट सलूशन की तो इसलिए हमको यहनटू गयात करना होता तो यहनव तो विटू करेंगे क्योंकि एन्टू गयाद करना है जिसको विटू को इधर कर देंगे तहीं भाग महाँ जाएगा तो यह नवन विटू इसी फार्मुलोग लगा कर calculate कर सकते हैं कि जो हमारा कुन का फ लाश की अधिन हैं क्योंकि इसको नर्मलेयर वह को पता नहीं था इस्तेंडर स् 특 топ की और वाले की पता थी नीचे वाले नहीं पता थी ऊते हैं ठीक दोस्तों तो आसा करता हूं, आपको समझ में आहां होगा आपके आज की पीडियो के लिए जो पीडियों के लिए आपके डिरिस्क्रेप्शंब बॉक्समें तीजंगे हो गया है उसको आप क्या है जाकर टेलीग्राम पराइब डाउनलोड नहीं कि अवर्व कर लें लिए आब दोश्तों पीदिए ये फुल वीडियो मैं पर अपको यहां पर यह plot कि जाए बिक्ष कुस्टन को जैसे आपका फर्स्ट फर्स्ट एंडिट खतम हो जिस्ट आप इस इंपोर्टन कुष्टन जोगे हम से कुछ इसको भी डिटेल के करा जाएगे एंड इसी चैनल पर आपको तीन साल के प्रविए शेयर कुष्टन पेपर भी सॉल्व आपको प्रवाइड के जाएंगे ठीक द